आपको पता है कि सबसे ज़्यादा मोबाइल जॉइंट, सबसे ज़्यादा मूव करने वाला जॉइंट हमारे बॉडी में कौन सा है? आप सोचने लग गए होंगे सबसे ज़्यादा जॉइंट मूव कौन सा करता है, तो मैं आपको बताता हूँ, शोल्डर जॉइंट सबसे ज़्यादा मोबाइल जॉइंट है, यानी कि उसका फ्रीडम ऑफ मूवमेंट जो है वो बाकी जॉइंट से ज़्यादा है। जैसे आप सोचते होंगे जॉइंट तो सबसे ज़्यादा नहीं होता क्योंकि हम चलते रहते हैं दिन भर, लेकिन नी जॉइंट जो है वो हिंज जॉइंट है और उसमें एक ही तरह का डिग्री ऑफ मूवमेंट होता है जो मेनली फिजियोलॉजिकल होता है। और शोल्डर जॉइंट जो है वो कई सारे डिग्री ऑफ मूवमेंट्स देता है, आगे भी जाता है, पीछे भी जाता है, साइड भी जाता है, रोटेट भी करता है, इंटरनल रोटेट करता है और कई डिग्री ऑफ मूवमेंट। लेकिन ये जॉइंट इतनी मोबिलिटी के साथ आपके बड़े सारे काम कर देता है। आपको हाथ कहीं भी ले जाना है वहाँ जाएगा। तो आज मैं आपको शोल्डर जॉइंट के हेल्थ के बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूं दोस्तों, इसीलिए इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंत में आपको पता चलेगा कि ये ऐसी प्रॉब्लम्स इसमें ऐसी ऐसी हो जाती हैं जिनको आप प्रिवेंट कर सकते हैं, घर बैठे ट्रीट भी कर सकते हैं। तो इस प्रॉब्लम को समझने के लिए कि ये प्रॉब्लम शोल्डर जॉइंट में ही क्यों होती है, इसके लिए एक बात मैं आपको बता दूं कि जैसे कि डिग्री ऑफ मूवमेंट इसकी सबसे ज़्यादा है, वैसे ही इसकी जो बनावट है वो बड़ी ही आ, ऐसी है कि लूज तरह की, जैसे बोल सकते हैं कि बहुत ही बोनी इसकी आ, बनावट नहीं है। बोन का हिस्सा एक तरफ बड़ा होता है ह्यूमरस का, और दूसरी तरफ जो उसका सॉकेट होता है, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट है, वो छोटा होता है, बोनी पार्ट छोटा होता है। बाकी का जो सॉकेट का एरिया होता है वो मस्कुलर होता है, फाइब्रस होता है, कार्टिलेजिनस होता है और उसमें बोन आके अटैच होती है। आप पिक्चर में देख रहे होंगे। सो दोस्तों, ये वजह है इसमें आसानी से इंजरी होने की। और एक तरह के डिसलोकेशन के बारे में आज सबसे ज़्यादा मैं जोर दूंगा, और इस डिसलोकेशन के अलावा जो शोल्डर में इंजरीज होती हैं वो rotator cuff injuries होती हैं। सो ये दोनों ही प्रॉब्लम्स जो हैं आ, कह सकते हैं कि मसल्स की वीकनेस की वजह से होती है, और जो डिसलोकेशन है वो ज़्यादातर किसी न किसी ओवर स्ट्रेच्ड पोजीशन में होती है। कई बार ये अननोन भी होती है कि हमें पता भी नहीं चला और फोर्स लग गया और स्ट्रेच हो गया एंड डिसलोकेशन थोड़ा सा हो गया माइल्ड। सो आज मैं डिसलोकेशन पे अपनी चर्चा को सीमित रखना चाहता हूँ। Rotator cuff injury के बारे में आपको आगे बताऊंगा, दूसरे वीडियो में बताऊंगा। तो डिसलोकेशन जो है वो तीन तरह का मेनली होता है। शोल्डर ज्वाइंट आगे को डिसलोकेट कर जाए, यानी कि आप इस तरह से देखें तो ये ज्वाइंट है, ये आगे की तरफ चला आ गया तो Anterior Dislocation बोलते हैं इसको। ये ज्वाइंट अगर पीछे की तरफ चला गया तो इसको बोलते हैं पोस्टीरियर डिसलोकेशन। और थर्ड होता है, सबसे रेयरेस्ट होता है, वो होता है इंफीरियर डिसलोकेशन। तो इस तरह से ये तीन तरह के डिसलोकेशन है जिसमें कि आगे जाने वाला डिसलोकेशन सबसे कॉमन है। कभी भी आप हाथ ऐसे करके सो जाएं और इस पर खूब ज़्यादा प्रेशर पड़ जाए तो Anterior Dislocation हो सकता है, बहुत ज़्यादा अगर फोर्स लग जाए तो Anterior Dislocation हो सकता है। अगर आप इस तरह से कहीं गिर जाएं, इस तरह से कहीं गिर जाएं आउट स्ट्रेच्ड हैंड में यूं करके, तो भी Anterior Dislocation हो जाए, क्योंकि जैसे ही आप ये वाला एक्शन करेंगे आपका ये हेड आगे की तरफ आने लग जाता है। तो ऐसे में दोस्तों हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो हमें ये जज कर, इसका सिम्टम्स क्या क्या हैं कि डिसलोकेशन हुआ है। हालांकि ये सेल्फ डायग्नोजेबल कहते हैं, लेकिन इसमें सेल्फ डायग्नोजेबल होने के बावजूद थोड़ा सा कई बार ये क्विज कर देता है आपको कि ये एक्चुअली में हुआ क्या है। किसी सफारी पे जाएं, जंगल सफारी पे या किसी ऊंचे नीचे टेरेन पे जाएं और आप हैंडल पकड़ लें। हैंडल पकड़ने के बाद जो मूवमेंट्स होता है, ये स्टोरी का हिस्सा है, ये मेरे साथ हो चुक-, हो चुका है। और उसको, उसमें हम जंगल सफारी में नहीं गए थे, हम एक मोबाइल कैंप में गए थे जो कि काफ़ी ऊंचे नीचे टेरेन पर था। तो हमने गाड़ी को जब ऐसे पकड़ा हुआ था और उसमें झूलते हुए पूरा गाड़ी चल रही थी एंड I was stiff, तो मैं अपने आप को स्टिफ रख करके अपना रिलैक्स होकर के I was sitting. सो मैंने देखा कि उसमें तो कुछ प्रॉब्लम नहीं हुई, ट्रैवलिंग पूरी हो गई, नदियों से थोड़ी पानी वाली, कम पानी, पानी वाली नदियों से होकर गई हमारी गाड़ी, और हमने मोबाइल कैंप ऑर्गेनाइज करके वापस आ गए उसी तरह के रास्तों से, कुछ प्रॉब्लम नहीं हुई उसमें। लेकिन रात के समय में ये बहुत ज़बरदस्त उसमें पेन अराइज हुआ, जिसकी वजह से हम लेटना चाह रहे थे तो लेट नहीं पा रहे थे, और हम बैठते थे तो हमें पेन में आराम मिलता था। तो हम ऐसे में जब हम, अ, अ, बिल्कुल डर गए कि ये कहीं पर जो है, उम, कोई, अ, शोल्डर, कोई heart की प्रॉब्लम ना हो। सो दोस्तों आज मैं एक इंपॉर्टेंट टिप आपको ये भी दे देता हूँ कि अगर शोल्डर की प्रॉब्लम है या मस्कुलर प्रॉब्लम है तो ये आपकी नॉर्मल ओवर द काउंटर जो analgesic ड्रग्स होती हैं जैसे आइब्रूफेन या पैरासीटामोल, इनसे आपको रिलीफ मिल जाएगा अगर ठीक से डोज में ली जाए तो। और अगर ये heart रिलेटेड होगा तो ये प्रॉब्लम, अ, समझिए कि इस तरह की ड्रग्स से उसको कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एक डायग्नोस्टिक फैक्टर है।
जो इसको नॉर्मल लेफ्ट शोल्डर पेन में ज़्यादातर होता है, हार्ट की प्रॉब्लम से उसको रिलेट किया जाता है, तो उसको ये आप इस तरह से अलग कर सकते हैं और डॉक्टर अटेंशन ले सकते हैं। सो, दोस्तों उसके बाद जो है अब नंबर आता है कि आप करें क्या। एक्सरेज में कई बार ये डायग्नोज हो जाता है और एक्सरे के बाद आपको डॉक्टर जनरली स्लिंज देंगे पहनने के लिए, आप स्लिंज में रहेंगे। अगर डिसलोकेशन बार बार होता है तो हम उसमें ब्रेसिंग करते हैं और ब्रेस करके उसको हम मैनेज करते हैं और टोनिंग करते हैं इंटरनल रोटेटर्स की। वो रोटेटर्स जो इंटरनली रोटेट करते हैं उनके लिए आपको किसी थेराबैंड को, किसी चीज़ को पुल कर लेना और इस तरह से मूवमेंट करना, लाइक दिस, यू सी, ऐसे साइड में करके यहाँ आपने टाई कर लिया और ऐसे करके इंटरनल रोटेटर्स की धीरे धीरे थोड़े थोड़े रेंज में प्रैक्टिस की। थोड़ी सी ओवरऑल टोनिंग करनी पड़ती है, जैसे कि आप उस पर हल्का सा वेट दें, सिंपल वेट दे के रखेंगे तो शोल्डर की टोनिंग बढ़ेगी। ये लेटर स्टेज में सबसे इनिशियली जो आपको करना है वो करना है आइस क्यूब्स के पैक्स लेने हैं, आइस क्यूब्स को क्रश करके आपको उसको शोल्डर के ऊपर रखना है after the diagnosis is confirmed. उसके पहले शोल्डर पेन को हमेशा आपको Distinguish कर लेना है कि ये शोल्डर पेन अचानक क्यों हो गया है। तो दोस्तों इसके बाद आपको ओवर द काउंटर मेडिसिन्स जो होती हैं वो भी ले सकते हैं, या डॉक्टर जो आपको एडवाइस कर रहे हैं पेन को ठीक करने के लिए। हमेशा डॉक्टर की एडवाइस से अगर आप लेंगे तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि वो आपकी ड्यूरेशन ऑफ जो ड्रग ट्रीटमेंट है उसको सेट कर देंगे और उसके अकॉर्डिंगली आपको मॉनिटर कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो दूसरे डिसलोकेशंस हैं इस पर मैं कभी और आपको वीडियो बनाऊंगा। अभी इस वीडियो में आपको अगर कुछ डाउट हो मुझे कमेंट करके ज़रूर आप बताइए, पूछिए। और मुझे मेरे वीडियो को अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि मैं इस तरह की वीडियो जिससे आपको घर बैठे जानकारियाँ मिलती रहेंगी और आप अपने आप को बहुत जल्दी ठीक कर पाएंगे। आप सबका दिन बहुत बहुत शुभ हो। नमस्कार।